नमस्कार किसान भाइयों, धान रोपने के बाद यह बड़ी समस्या रहती है कि जो पौधे काफ़ी सूखते हैं, पौधों की जड़ें भी काली हो जाती हैं और जो पौधे होते हैं पूरा फुटाव नहीं कर पाते हैं। सभी पौधों में आप देखेंगे सिर्फ दो दो तीन तीन टीलर ही बनकर खड़े रहते हैं। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए किसान मार्केट से लाकर बहुत सारे प्रोडक्ट अपनी फसल में प्रयोग करने लगते हैं, फसल की रुकी हुई ग्रोथ को स्टार्ट कर सकें। इसको ठीक करने के लिए किसान काफ़ी पैसा भी खर्च कर देते हैं, लेकिन होता इसके उलट है। हुआ कैसे? जो मार्केट से हम प्रोडक्ट को खरीद कर लाते हैं उसके बारे में किसानों को ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है, क्योंकि मार्केट हम सबको ज़्यादा मार्जिन वाले जो प्रोडक्ट है वही बेचती है। लेकिन जो प्रोडक्ट सस्ते हैं और सबसे अच्छे हैं, पर मोटी कमाई के चक्कर में ये अच्छी चीज़ें जो हैं दबकर नीचे रह जाती हैं। किसान ऐसी चीज़ों के प्रति ज़्यादा जागरूक नहीं है कि वह सीधे दुकान वाले से मांग सकें। इसी का फ़ायदा दुकान वाला किसान भाइयों उठाता है। अगर आपने सब कुछ प्रयोग किया है तब भी आपकी जो धान की फसल है किसान भाइयों अच्छी यानी टॉप की ग्रोथ क्यों नहीं कर रही है, पूरा फुटाव क्यों नहीं कर रही है, इसके पीछे कारण क्या है और आप लोगों को क्या प्रयोग करना है जिससे आपकी जो फसल है ज़बरदस्त ग्रोथ करे, अच्छी टेलर निकाले और हरी भरी रहे। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा बिना भगाए। और जो किसान चैनल पर नए हैं, पहली बार प्लीज़ वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हम लोग खेती वार्ता से जुड़े रहें। जो धान की फसल एक अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाती है, सिर्फ दो दो टीलर ही खेत में खड़े हैं, पौधे ज़्यादा फुटाव नहीं करते हैं, तो इसके पीछे जो कारण होते हैं केमिकल लॉक यानी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स लॉक। आपने प्रयोग बहुत कुछ किया है अपनी फसल में, फिर भी यह समस्या क्यों बन जाती है इन दिनों में? जैसे किसान भाइयों आप देखेंगे टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, मौसम क्लाइमेट की अगर बात करें। दूसरा नंबर ज़मीन का जो पीएच लेवल ज़्यादा होना, जिससे जो भी हमने खादों का प्रयोग किया हुआ है वह सब लाख हो जाती हैं, ज़मीन में पोषक तत्व कोई मूवमेंट नहीं कर पाते हैं। इसलिए हम ज़मीन में बिना सोचे समझे बहुत कुछ डालने लगते हैं, जिससे हमारी ज़मीन और भी ज़्यादा ख़राब और बीमार होने लगती है। सबसे पहले पौधों की जड़ें देखें, कहीं काली तो नहीं हो रही हैं, इसलिए खेत को एक बार पानी पूरा निकाल कर जरूर सुखा दें, जिससे ज़मीन में धूप हवा अच्छे से लग सके। ध्यान रखना है, अगर पौधों की जड़ें काली हो जाती हैं फिर आप चाहे जितने भी अच्छे अच्छे फंगीसाइड प्रयोग कर लेंगे, यह समस्या किसान भाइयों जाने वाली नहीं है और फिर फसल की ग्रोथ भी नहीं करवा पाएंगे। जिन ज़मीनों का किसान भाइयों पीएच लेवल ज़्यादा हाई है और फिर उस खेत में अगर आपने डीएपी खाद का प्रयोग किया हुआ है तो फिर समस्या और भी ज़्यादा आएगी, आपकी जो फसल है कमज़ोर हो जाएगी। जिन ज़मीनों का पीएच लेवल हाई है तो उन ज़मीनों में किसान भाइयों सिंगल सुपर फास्फेट खाद का प्रयोग अगर करते हैं तो अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों देखने को मिलते हैं, क्योंकि वो सल्फर युक्त खाद होती है।
तो किसान भाइयों, हम सब अपनी धान की फसल को ठीक करने के लिए, अच्छी ग्रोथ करवाने के लिए और पौधों को सूखने से बचाने के लिए क्या प्रयोग करना है। किसान भाइयों, धान की फसल में बेसल डोज के रूप में हम यूरिया, जिंक और फास्फोरस ये सब प्रयोग कर चुके हैं। तब किसान भाइयों हम लोगों को दोबारा वो चीज़ें नहीं देनी होंगी, नहीं तो किसान भाइयों काफ़ी लॉस होगा और हमारी मिट्टी की उर्वरा शक्ति भी कम हो जाएगी। तो इससे अच्छा जो किसान भाइयों आप लोगों को प्रयोग करना है तो आप लोगों को नोट करना होगा किसान भाइयों, धान की फसल में जैसे magnesium sulphate पोषक तत्व जो आता है, इसका किसान भाई हमारे 15 दिन की फसल से लेकर 30 दिन की फसल में जरूर प्रयोग कर देना चाहिए। 10 किलोग्राम प्रति एकड़ यूरिया के साथ मिलाकर प्रयोग करें। इस खाद के बहुत अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों आप लोगों को मिलेंगे। आपकी ज़मीन जो पोषक तत्व लाख हो चुके हैं वो धान की फसल को मिलना स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी फसल जो है ग्रोथ करना भी स्टार्ट कर देगी। magnesium sulphate पौधों की क्लोरोफिल को बढ़ाता है। सूरज की रोशनी में जब पत्ते एब्जॉर्ब करते हैं तो पत्तों में ज़्यादा हरापन आता है और फिर जो पौधे हैं ज़्यादा खुराक भी बनाते हैं, जिससे कम दिनों में धान की फसल एक टॉप की ग्रोथ किसान भाइयों करने लगती है। या तो किसान भाइयों आप magnesium sulphate का प्रयोग कर सकते हैं, या तो किसान भाइयों आप सल्फर, यानी आपकी फसल जो ग्रोथ नहीं कर रही है, पौधे सूख रहे हैं और आपका जो इसका मतलब है कि आपकी मिट्टी का पीएच लेवल जो है वो ज़्यादा हाई है, जिंक का भी प्रयोग कर चुके हैं और जिंक की कमी नहीं दूर हो रही है, तो उस स्थिति में या तो magnesium sulphate का प्रयोग कर सकते हैं किसान, या फिर सल्फर 3 से 4 किलोग्राम प्रति एकड़ प्रयोग किसान भाई कर सकते हैं। जो सल्फर है किसान भाइयों वो पीएच लेवल को सही करेगा और जितने भी पोषक तत्व हमारी ज़मीन के अंदर हैं वो फसल को मिलना स्टार्ट हो जाएंगे और ग्रोथ करना भी किसान भाइयों धान की फसल स्टार्ट कर देगी। क्योंकि किसान भाइयों magnesium sulphate भी एक सल्फर जनित उर्वरक होता है जिसमें 9.5% मैग्नीशियम तथा 12% सल्फर होता है। पौधों की अच्छी बढ़वार के लिए मैग्नीशियम या सल्फर महत्वपूर्ण पोषक तत्व किसान भाइयों फसलों के लिए होता है। इसकी प्राइस की बात की जाए तो किसान भाइयों 27 से 28 रुपए प्रति किलो तक मार्केट में आप लोगों को उपलब्ध भी हो जाएगा।